Hey guys, welcome to channel. ये है इनोवा का 2.7 VX variant, petrol variant है, second top of the line variant है। तो इसका आज हम Review करेंगे, इसमें क्या फीचर्स ऑफर किए जाते हैं, इसकी क्या प्राइसिंग है, इन सब की बात आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको क्रोम ट्रीटमेंट देखने को मिल जाती है फ्रंट ग्रिल के नीचे, और ये ग्लॉस ट्रीटमेंट के साथ आता है। कंप्लीटली ब्लैक नहीं है, डार्क ग्रे टाइप का है, बट ब्लैक ही लगता है ऑलमोस्ट। यहाँ पे टोयोटा का आपको लोगो मिल जाता है। फ्रंट में स्किड प्लेट मिलती है जो कि बॉडी कलर स्किड प्लेट है। यहाँ पे हेडलैम्प्स देखते हैं तो एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं, और यहाँ पे डीआरएल मिल जाती है, डे टाइम रनिंग लाइट्स। और ये जो क्रोम ट्रीटमेंट है कंटिन्यूस आपको यहाँ से कम्प्लीटली ग्रिल को कवर करती है और उस हेडलैम्प्स तक कनेक्टेड है। यहाँ पे जो है इसका इंडिकेटर मिल जाता है जो कि हैलोजन इंडिकेटर्स हैं। यहाँ पे फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी आपको दिए गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट पार्किंग सेंसर्स हैं, एंड दूसरा पार्किंग सेंसर जो आपको इस तरफ मिलता है, और फॉग लाइट की प्लेसमेंट भी यहाँ दी गई है। तो फ्रंट से देखते हैं तो फ्रंट से काफ़ी अट्रैक्टिव है, और toyota innova जो है बेस्ट एमपीवी माना जाता है। लोग काफ़ी कंसिडर करते हैं इनोवा को। अगर एमपीवी लेनी हो, बीस पच्चीस लाख का बजट हो, तो लोग जो है मोस्टली इनोवा को ही प्रेफर करते हैं because of reliability. और you know कि टोयोटा की रिलायबिलिटी जो है कहीं भी आपको वैसी रिलायबिलिटी ऑफर नहीं की जाती। साइड प्रोफाइल की तरफ आते हैं तो यहाँ पे diamond cut alloy wheels offer किए गए हैं, जिसकी प्रॉपर साइज है two zero five sixty five R sixteen inches के यहाँ पे आपको डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिलते हैं, जिसका डिज़ाइन जो है ग्लांजा और बलेनो के जो टॉप ऑफ द लाइन में डायमंड कट एलॉय व्हील्स आते हैं उससे काफ़ी सिमिलर है, बट काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं। बॉडी क्लैडिंग से आपको यहाँ पे नहीं दी गई है, और यहाँ पे ओ आर वी एम पे इंडिकेटर जो है इंटीग्रेटेड मिल जाता है। Parking camera 360 degree parking camera आपको यहाँ पे ऑफर नहीं किया जाता। वेल डोर ट्रिम भी जो है वो आपको ब्लैक कलर फिनिशिंग में मिलती है। आप एज एसेसरीज का पार्ट उसे क्रोम में करवा सकते हैं। डोर हैंडल जो है वो क्रोम ट्रीटमेंट के साथ है विद कीलेस एंट्री ऑप्शन, और ये कलर जो है काफ़ी अलग है। पहली बार मैंने innova crysta में ऐसा कलर देखा है, क्योंकि most of the time Innova Crysta जो है वाइट कलर में ही मैं देखता हूँ। एंड साइड प्रोफाइल से भी काफ़ी बढ़िया लगती है Toyota Innova Crysta. Rear profile की तरफ आते हैं तो आपको एलईडी टेल लाइट्स का एज सच सेटअप नहीं मिलता, सारे जो बल्ब्स हैं वो आपको हैलोजन ही मिलते हैं। यहाँ पे 2.7 वी की बैजिंग दी गई है। रियर विंडशील्ड पे आपको रियर वाइपर मिल जाता है विथ वॉशर, रियर डिफॉगर यहाँ पे दिया गया है, high mount LED stop lamp और शार्क फिन एंटीना भी ऊपर बॉडी कलर में आपको मिल जाता है। यहाँ पे मिल जाता है आपको innova crysta की बैजिंग। बम्पर पे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स ऑफर किए जाते हैं। यहाँ पे जो है इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा की प्लेसमेंट मिलती है। स्पेयर टायर की प्लेसमेंट जो आप देख सकते हैं नीचे की तरफ दी गई है।
ये थ्री रो कार है तो स्पेयर टायर की जो प्लेसमेंट है आपको नीचे की तरफ मिलती है। एंड ओवरऑल लुक देख सकते हैं तो toyota innova crysta कभी भी आउटडेटेड नहीं लगती। तो ये था इसका ओवरऑल एक्सटीरियर का वॉक अराउंड। चलते हैं अब जल्दी से इसके इंटीरियर में देखते हैं इसके जो second top of the line variant है उसमें क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए जाते हैं और इसकी प्राइसिंग भी जो मैं बताऊंगा at the end of video इसकी प्राइसिंग बताऊंगा। तो जल्दी से इसके इंटीरियर्स में चलते हैं, देखते हैं second top of the line में आपको क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए जाते हैं। तो यहाँ पे डोर पैनल पे फैब्रिक अपॉल्स्ट्री की फिनिशिंग मिल जाती है। डोर पॉकेट में भी काफ़ी डिसेंट सी स्पेस यहाँ पे ऑफर की गई है। यहाँ पे जो है लैंप मिल जाता है जो कि हैलोजन है। यहाँ पे पावर विंडो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, सारे power windows one touch up down मिलेंगे। सेंट्रल लॉकिंग का यहाँ पे बटन मिलेगा। ये जो है ये जॉयस्टिक मिलती है, इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल ओ आर वी एम्स है। यहाँ पे पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट की फिनिशिंग दी गई है, क्रोम ट्रीटमेंट का यहाँ पे यूज़ मिल जाता है। सीट्स जो हैं वो आपको इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल तो नहीं मिलती, बट सीट्स की जो अपॉल्स्ट्री है वो आपको फैब्रिक अपॉल्स्ट्री यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स की बात करते हैं तो front parking sensors on off करने के लिए यहाँ पे मिल जाता है। ये बूट ओपनिंग और फ्यूल लीड के लिए यहाँ पे दिया गया है। एंड इंटीरियर्स भी इस कार के काफ़ी प्रीमियम मिलते हैं। वुडन फिनिशिंग आप देखते हैं वो काफ़ी प्रीमियम लगती है। तो इसके इंटीरियर्स में चलते हैं। तो ऐसा कुछ यहाँ पे इसका स्टीयरिंग व्हील आपको मिलता है। यहाँ पे भी वुडन फिनिशिंग दी गई है, लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील है। यहाँ पे जो है मीडिया कंट्रोल्स माउंटेड मिल जाते हैं और यहाँ पे जो है एम आई डी के लिए दिया गया है। यहाँ पे क्रूज़ कंट्रोल का ऑप्शन है, ये जो नॉब है ये क्रूज़ कंट्रोल के लिए मिलता है। और यहाँ पे कम्प्लीटली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर तो नहीं दिया गया। Engine push start stop button भी है, यहाँ पे engine push start stop button है। तो इसे अगर ऑन करते हैं तो यहाँ पे जो है इनोवा का डिस्प्ले आ जाता है जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। तो अब इसके फीचर्स देखते हैं इसमें क्या ऑफ़र किया जाता है। तो इसका डिस्प्ले जो आप ऐसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मीडिया के भी एक्चुअली दिखाए जाते हैं, यहाँ पे क्या मीडिया रन हो रहा है, एफएम या कौन जो भी आप मीडिया रन कर रहे हैं। यहाँ पे जो है कुछ इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले होती है, यहाँ पे वार्निंग डिस्प्ले होती है। सेटिंग्स में जाते हैं तो सेटिंग्स में भी आपको काफ़ी सारे जो कस्टमाइजेशन ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया है। और आप स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल से जो है यहाँ से इसे कंट्रोल कर सकते हैं। ये बैक का बटन है और ये नॉर्मल फिर से जो है होम जो पहला डिस्प्ले वहाँ पे आ जाता है। यहाँ पे इको मोड दिखा रहा है क्योंकि अभी इको मोड पे इसमें आपको दो मोड्स ऑफर किए जाते हैं। यहाँ पे इको और पावर मोड मिलता है। ये ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने के लिए ये पैसेंजर एयरबैग की यहाँ पे वार्निंग वगैरह दिखाएगी। और ओवरऑल इंटीरियर्स आप देखते हैं तो यहाँ पे भी आपको वुडन फिनिशिंग मिलती है, सिल्वर लाइनिंग यहाँ पे मिल जाती है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल इस कार में आपको ऑफर किया जाता है। और ये ऐसा कर्वी डिज़ाइन आपको यहाँ पे डैशबोर्ड पे देखने को मिलता है। यहाँ पे छोटी सी क्लॉक भी दी गई है जिसको आप रीसेट भी कर सकते हैं। यहाँ पे तीन बटन मिलते हैं। यहाँ पे जो है हज़ार्ड लाइट का बटन दिया गया है। इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करते हैं तो ये फेसलिफ्ट में जो है इसको अपग्रेड किया गया था। तो इसमें हम जाते हैं, होम का यहाँ पे बटन मिलता है। ये एक अच्छी बात है कि यहाँ पे आपको फिजिकल बटन्स भी दिए गए हैं, तो यहाँ से आप ऐप्स में जा सकते हैं। ये फ़ोन अगर आपने कनेक्ट किया तो यहाँ पे फ़ोन का दिखाएगा। ये ट्रैक या आप चैनल भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं एफएम का। ये वॉल्यूम के लिए दिया गया है और ये स्क्रॉल करने के लिए आपको मिलता है। कोई अगर स्टेशन को आपको चेंज करना हो, एफएम स्टेशन को, या कोई भी आपको आगे सिलेक्ट करना हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं। बाकी इसमें जो है रिवर्स पार्किंग कैमरा भी मिलता है, जिसकी क्वालिटी हम देखते हैं। तो ऐसा कुछ यहाँ पे रिवर्स पार्किंग कैमरा है जो कि गाइडलाइंस के साथ नहीं आता, लाइक मूविंग गाइडलाइंस के साथ नहीं आता। आपको वैसे तो नॉर्मल गाइडलाइंस यहाँ पे मिल जाती है और इसकी क्वालिटी भी आपको काफ़ी डिसेंट सी मिलती है। वेल, नीचे जो है यहाँ पे स्टोरेज स्पेस ऑफर की गई है, यहाँ पे कुछ स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी यहाँ पे मिल जाता है। फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स इसमें दिया गया है। यहाँ पे क्रोम ट्रीटमेंट सी दी गई है। यहाँ पे कप होल्डर मिलता है, मैनुअल हैंड ब्रेक यहाँ पे मिलता है। एंड आर्म रेस्ट में भी काफ़ी बड़ी यहाँ पे स्पेस ऑफर की जाती है, काफ़ी कुछ आप यहाँ पे रख सकते हैं। ऊपर की तरफ आते हैं तो यहाँ पे I R V M आपको दिया गया है। ड्राइवर साइड सनवाइज़र पे भी आपको लाइट और वैनिटी मिरर दोनों ऑफर किया जाता है। और यहाँ पे सनग्लास होल्डर मिलता है, ये मुझे काफ़ी बढ़िया लगता है। ये लाइट जो है काफ़ी बढ़िया लगती है। और यहाँ पे जो है लाइट का ऑप्शन मिलता है आपको, यहाँ से जो है डोर ओपनिंग पे ऑन या ऑफ, या आपको सिर्फ लेफ्ट लाइट ऑन करनी है तो वो भी आपको मिल जाता है। तो काफ़ी सारे बटन्स यहाँ भी दिए गए हैं, बट स्पेशली ये लाइट मुझे काफ़ी पसंद आई। को पैसेंजर साइड पे भी आपको वैनिटी मिरर मिलता है विथ लाइट, ये भी काफ़ी आपको बढ़िया यहाँ पे दिया गया है। ग्लव बॉक्स में अगर स्पेस की बात करते हैं तो दो ग्लव बॉक्स इसमें दिए गए हैं, यहाँ पे भी आपको मिलता है, यहाँ पे भी आप काफ़ी कुछ रख सकते हैं। और यहाँ पे भी आपको ग्लव बॉक्स मिलता है जिसमें भी आपको काफ़ी स्पेस ऑफर की जाती है। तो वेल, यहाँ पे पीछे की तरफ भी सेम आपको लाइटिंग दी गई है, एम्बिएंट लाइटिंग टाइप जो है यहाँ पे आपको दी जाती है। तो चलिए जल्दी से चलते हैं इसकी रियर सीट की तरफ, क्योंकि रियर सीट के लिए काफ़ी जानी जाती है। ये सिक्स सीटर वर्जन है। तो यहाँ पे रियर डोर पे भी सेम चीज़ आपको मिलती है। यहाँ पे पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट मिल जाती है, पावर विंडो के लिए बटन मिल जाता है और क्रोम फिनिशिंग यहाँ पे दी गई है। डिसेंट सी स्पेस यहाँ पे भी ऑफर की जाती है, आप दो बॉटल्स यहाँ पे इजीली रख सकते हैं। वेल, यहाँ पे दो कैप्टन सीट्स हैं क्योंकि ये सिक्स सीटर वर्जन है। सिक्स और सेवन दोनों सीटिंग कॉन्फ़िगरेशन के साथ ये कार आती है। तो यहाँ पे अगर सिटिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे फ़िलहाल तो ये सीट काफ़ी आगे है, तो स्टिल यहाँ पे मुझे इतनी स्पेस ऑफर की जाती है, काफ़ी अच्छी स्पेस है और सीट्स मुझे काफ़ी कंफर्टेबल लगे। तो इसे अगर ओरिजिनल पोजीशन पे लाते हैं तो आपको काफ़ी स्पेस यहाँ पे ऑफर की जाएगी। वेल, यहाँ पे आर्म रेस्ट भी मिलता है, तो यहाँ पे आपको छोटा सा आर्म रेस्ट दिया गया है दोनों भी सीट्स के लिए और काफ़ी कंफर्टेबल है। मुझे स्पेशली इसका जो रिक्लाइनिंग एंगल है वो मुझे काफ़ी पसंद आया। अंडर थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है। तो यहाँ पे रियर में आते हैं तो रियर में यहाँ पे यहाँ पे भी आपको ट्वेल्व वोल्ट का जो है सॉकेट दिया गया है यहाँ पे नीचे की तरफ। एंड ऊपर आपको एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, क्योंकि रियर में जो एसी है वो आपको इस पे रूफ पे माउंटेड मिलता है। और यहाँ पे आपको लाइट दी गई है जो कि रीडिंग लैम्प है। तो रियर में भी आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल ऑफर किया गया है, यहाँ पे आपको इसके कंट्रोल्स मिल जाएंगे और यहाँ पे जो है एम्बिएंट लाइटिंग मिलती है और बीच में भी यहाँ पे लाइट ऑफर की गई है।
जो कि ऑफकोर्स आपको हेलोजन ही यहाँ पे ऑफर की जाती है। ये थ्री रो है तो थर्ड रो के लिए भी यहाँ पे दो एसी वेंट्स ऑफर किए जाते हैं। थर्ड रो भी वैसे कंफर्टेबल होगी बट जिसकी हाइट ज़्यादा है उनके लिए इतना कंफर्ट यहाँ पे नहीं होगा। स्टिल यहाँ पे दो सीट बेल्ट्स भी ऑफर किए जाते हैं, तो सेफ्टी वाइज भी काफ़ी बढ़िया है। और ऑफकोर्स इनोवा की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। टोयोटा की सारी कार्स में तो आपको बिल्ड क्वालिटी की कोई कमी तो नहीं मिलेगी। तो ये था मेरा review about Toyota Innova Crysta 2.7 V second top of the line variant है, पेट्रोल वर्जन है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thank you so much.